हेलो फ्रेंड्स, मैं Amit Yadav वेटनरियन। आप देख रहे हैं अपना YouTube channel vet pet and zone. जो साथी चैनल पर नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आज हम एक ऐसे टॉपिक पर चर्चा करेंगे जो Dairy farmer है, जो किसान भाई है, पशुपालक भाई है, उनके लिए एक बहुत ही कॉमन, बहुत ही आम प्रॉब्लम बनी हुई है। आज हम चर्चा करेंगे पशु के शरीर पर लगने वाले जूँ, चिचड़, मक्खी, मच्छर से किस प्रकार बचा जाए, इसके बारे में हम आज चर्चा करेंगे। इनको हम एक्सटर्नल पैरासाइट भी बोलते हैं, बाहरी परजीवी भी बोलते हैं। ये पशु की स्किन, पशु के त्वचा पर रहते हैं और पशु का खून चूसते रहते हैं, जिससे पशु में अनेक प्रकार की बीमारियां हो जाती है। और जो मक्खी है, मच्छर है, वो पशु, एक पशु से दूसरे पशु तक बीमारियों, डिजीज ट्रांसमिशन का भी काम करती है। जैसे कोई मक्खी है, मच्छर है, वो एक बीमार पशु पर बैठा है और उससे उठकर वो एक स्वस्थ पशु पर जाएगा, तो जो बीमार पशु पर से आया है तो उसकी बीमारी वह स्वस्थ पशु तक फैला देगा। तो मतलब बीमारी फैलाने का काम भी एक कैरियर का काम करते हैं, काम करते हैं, जिससे पशु बीमार हो जाता है और किसान भाई, पशुपालन भाई है, उनको बहुत ज़्यादा समस्या पैदा हो जाती है और पशु बेचैन हो जाता है। ऐसी ऐसी भयंकर बीमारियां होती है जिससे पशु की मौत भी हो जाती है या पशु की हालत बहुत ही सीरियस हो जाती है। और ये जो बाहरी परजीवी होते हैं, ये अपना खाना स्वयं नहीं बनाते, अपना खाना खुद नहीं तैयार करते। ये क्या करते हैं, पशु से ही अपना भरण पोषण करते हैं। जैसे पशु की त्वचा पर बैठ गए तो उसकी त्वचा पर घाव कर देंगे या उसके खून को सक करेंगे, खून को चूसेंगे, पशु से ही अपना खाना लेंगे। तो पशुओं में अनेक प्रकार की समस्याएं देखने को मिल जाती है। जैसे जो दुधारू पशु है उसका मिल्क प्रोडक्शन, उसके दूध देने की जो क्षमता है वो कम हो जाएगी। पशु दूध कम देगा तो दूध कम देगा तो किसान भाइयों की आजीविका कम होगी और उन्हें बहुत नुकसान होगा। फिर पशु बीमार हो जाता है, इससे पशु के शरीर पर खाज खुजली हो जाती है और खाज खुजली होने के कारण क्या देखने को मिलता है कि बरसात के मौसम में वह घाव भी बन जाते हैं, जिससे और ज़्यादा समस्या पैदा हो जाती है। हम feeding breeding पर तो ध्यान देते हैं, लेकिन जो एक्टोपैरासाइट है, बाहरी परजीवी है, उस पर ध्यान थोड़ा कम देते हैं। तो किसान भाइयों के इसी के रूप में आज मैं थोड़ा जागरूक करने का काम करूँगी। हम बाहरी परजीवी का रोकथाम दो तरीके से कर सकते हैं। दो तरीके हैं इनको कंट्रोल करने के। तो पहला तरीका ये है कि आप साबुन या स्प्रे का इस्तेमाल करें। जैसे स्प्रे अनेक आते हैं मार्केट में, जैसे टीनेक्स हैं, ब्यूटॉक्स हैं। तो किसान भाई क्या करते हैं कि जो स्प्रे लाते हैं, जो ये दवा लाते हैं, इनका थोड़ा साइड इफ़ेक्ट तो नहीं कह सकते, लेकिन कभी-कभी थोड़ा असर देखने, बुरा असर देखने को मिलता है पशु के शरीर पर। जैसे क्या होता है कि आप दो एम एल दवा पानी में, एक बाल्टी पानी में मिला लेते हैं, कई बार दवा ज़्यादा मिल जाती है और हम पशु के शरीर पर स्प्रे कर देते हैं या गीला कपड़ा कर पर उस पर मल देते हैं। तो क्या होता है, पशु, कई पशुओं की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है और वो पशु में रिएक्शन पैदा कर देती है, जिससे क्या होता है कि पशु के शरीर पर सूजन आ जाता है या फिर बार बार उठा बैठी करता है या चक्कर काटता है, जैसे हम अपने गांव में बोलते हैं। तो समस्या का समा, बहुत समस्या का सामना करना पड़ता है। एक तो यह तरीका है। दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा, एक बिल्कुल घरेलू उपचार, बिल्कुल सस्ता, बिल्कुल टिकाऊ उपचार। सबसे पहले आपको क्या करना है कि दो लीटर पानी लेना है, दो लीटर पानी लेना है और उस पानी के अंदर पाँच, चार सौ, पाँच सौ ग्राम नीम की हरी पत्तियाँ, नीम की हरी पत्तियाँ डाल देना है और उसको उबाल लेना है। पानी में नीम की हरी पत्तियाँ डालकर उसको उबालना है और जब तक वो दो लीटर पानी आधा बच जाए, एक लीटर बच जाए, फिर हम उसको उबालने से हटा लेंगे, नीचे उतार लेंगे। और उस पानी, एक लीटर जो पानी बचा है उसको छलनी में से छान कर नीम की पत्तियां अलग और पानी अलग। उस पानी में हम क्या करेंगे, ढाई सौ ग्राम नमक ऐड कर लेंगे। क्या करना है, सबसे पहले पानी उबाला, आधा पानी बचा, एक लीटर पानी, उसमें ढाई सौ ग्राम नमक ऐड कर लिया। नमक ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, चार से पाँच लीटर पानी, लगभग आप चार लीटर पानी लो और उसमें ऐड कर लो, तो जो मिश्रण है, जो सॉल्यूशन है, वो पाँच लीटर हो जाएगा। उस पाँच लीटर पानी को कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बताऊंगा। इस्तेमाल कैसे करना है, अपनी गाय है, भैंस है, कटड़े है, कटड़ियाँ हैं, उनको बढ़िया तरीके से नहला दे। नहलाने के बाद क्या करना है, जो पाँच लीटर पानी है, जो सॉल्यूशन है, उसको स्प्रे करना है। पशु के शरीर पर स्प्रे करें या स्प्रे की व्यवस्था नहीं है तो क्या करें, एक कपड़ा ले, उसको गीला करें उस सॉल्यूशन से और पशु के शरीर पर अच्छी तरीके से रगड़ दें। रगड़ने के बाद पशु को बांध दें। उसके बाद पशु को नहलाना नहीं है और उस सॉल्यूशन को पशु को पिलाना भी नहीं है। सिर्फ आपको क्या करना है, पशु के शरीर त्वचा पर मल देना है, रगड़ देना है। रगड़ने के बाद पशु को बांध दे और जो सॉल्यूशन बच जाता है, जो पानी बच जाता है, उसको क्या करें, जो पशु बांधते हैं, जो उसके स्थान होता है या Dairy है, उसमें उसका छिड़काव करें। इससे क्या होगा, जो मक्खी है, मच्छर बिल्कुल ही दूर हो जाएंगे, कोई समस्या ही नहीं रहेगी।
बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है, जो आमतौर पर घर में हर आदमी इसको प्रयोग कर सकता है, हर आदमी इसको अफोर्ड कर सकता है। जो गरीब किसान भाई है, जो जिनकी आजीविका का साधन ही दूध से होता है, पशुओं से होता है, तो उनके लिए तो रामबाण सिद्ध होगा। बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है, बहुत ही अच्छा है। तो इसी प्रकार आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए और नॉलेजेबल वीडियो देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.